इस वीडियो को स्पॉन्सर किया है Dr.Fone Phone Transfer ने, जिसकी मदद से आप अपना एंड्रॉयड का सारा डेटा आईफोन पे, आईफोन का सारा डेटा एंड्रॉयड पे, आईफोन से आईफोन और एंड्रॉयड से एंड्रॉयड सारा डेटा एक क्लिक की मदद से ट्रांसफ़र कर सकते हो। ये एक पीसी एप्लीकेशन है, इसको डाउनलोड करना है अपने पीसी में, आपको वहाँ पे दोनों डिवाइसेस को कनेक्ट करना है, डेटा टाइप सेलेक्ट करना है, स्टार्ट ट्रांसफ़र पे क्लिक करना है और एक डिवाइस का सारा डेटा दूसरे डिवाइस पे सीमलेसली ट्रांसफर हो जाएगा। Dr.Fone Phone Transfer का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, उस पर क्लिक कीजिए, इसको डाउनलोड कीजिए और चेकआउट जरूर कीजिए। Dr.Fone की तरफ से ये है 20% डिस्काउंट का कूपन कोड, इसको इस्तेमाल कीजिए और पाइए Dr.Fone के ऊपर 20% का फ्लैट डिस्काउंट। वीडियो के स्टार्टिंग में आपको Dr.Fone के बारे में बताया था, इस कूपन कोड को इस्तेमाल करके उस पर पाइए 20% का फ्लैट डिस्काउंट। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मौजूद है। हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम नबील है। ये आज का हमारा Sunday Qna जिसमें आपके पूछे हुए क्वेश्चंस के आंसर मैं देने की कोशिश करूंगा। थोड़े दिन पहले दोस्तों एक वीडियो मैंने डाला था जहां पे आपको बताया था कि बूट लूप में अगर आपका फ़ोन अटक जाता है तो उसको आप कैसे रिकवर कर सकते हो, उसको कैसे ठीक कर सकते हो विदाउट डेटा लॉस के। वो tenorshare का री आई बूट नाम का सॉफ्टवेयर था जिसके ज़रिए से हम ये चीज़ कर सकते हैं। और वहाँ पे एक giveaway भी अनाउंस किया था मैंने, जो उन कंपनी वालों ने मुझे बोला था ऑब्वियसली अनाउंस करने के लिए। आप में से किन्हीं पाँच लोगों को वो सॉफ्टवेयर जो है फिफ्टी डॉलर्स का वो कम्प्लीटली फ्री दिया जाएगा। तो यहाँ पे उन्होंने जो है आपके कमेंट्स को पढ़ा और मुझे जो है ईमेल किया, और वो जो कमेंट्स उन्होंने ईमेल किए, जो विनर है वो मैं यहाँ पे अनाउंस करता हूँ, क्योंकि मैंने प्रॉमिस किया था आपको कि मैं आपको बता दूंगा। तो देख सकते हैं आप अपने स्क्रीन पे स्क्रीनशॉट। पहला जो विनर है उस कॉन्टेस्ट का जिनको फ्री में सॉफ्टवेयर मिला है, उनका नाम है तनुज कुमार। और यहाँ पे इन्होंने लिखा है कि ये अपने फैमिली और फ्रेंड्स की हेल्प करना चाहते हैं सॉफ्टवेयर के ज़रिए से, ताकि उनके एप्पल प्रोडक्ट्स की जो है वो इस तरीके का कोई प्रॉब्लम आता है तो उसको वो ठीक कर सके। नेक्स्ट है विकी। विकी भी जो है उनका भी कमेंट कुछ सिमिलर ही है कि वहाँ पे वो दूसरे लोगों की हेल्प करना चाहते हैं, तो ये भी उन्होंने सिलेक्ट किया। तीसरा जो कमेंट है यहाँ पे जो कि विनर है इस कॉन्टेस्ट में वो है अमित सिंह। अमित सिंह जो है वो एक शॉप चलाते हैं मोबाइल रिपेयर की, और वो उससे जो है इस सॉफ्टवेयर से उनको काफ़ी मदद होगी। तो डेफिनेटली एक हमारे यहाँ का एक बिजनेस जो है वो उसकी हेल्प हो रही है इस सॉफ्टवेयर की वजह से, तो ज़रूर इनको जो है विनर चूज़ किया गया। उसके बाद है यासिर महमूद, ये बांग्लादेश से है, तो इंटरनेशनल विनर भी है यहाँ पे, जिनके ग्रैंड मदर ने उनको कोई गिफ्ट किया था आईपैड जो कि स्टक हो गया इस तरीके बूट लूप में, तो उनको भी ये सॉफ्टवेयर दिया जाता है। और जो लास्ट है वो है चौधरी सज्जाद, और इन्होंने भी जो है इस टाइप का ही कमेंट किया है कि वो अपने कम्युनिटी की और अपने जो नोन पर्सनस है उनकी फ्री में मदद करना चाहते हैं सॉफ्टवेयर के ज़रिए से, ताकि उनके जो एप्पल प्रोडक्ट्स है उनका अगर कभी इस टाइप का प्रॉब्लम आ जाए तो वो उसको ठीक कर सके। तो बहुत कॉन्ग्रेचुलेशंस जो ये पांच विनर्स हैं हमारे उनको, और आपको जो है एक या दो दिन में आपका जो ईमेल आईडी आपने दिया हुआ था वहाँ पे आपको आपके सॉफ्टवेयर का लाइसेंस मिल जाएगा। तो कॉन्ग्रेचुलेशंस। तो आइए दोस्तों, इसी के साथ हमारा Sunday Qna जो है शुरू करते हैं और फटाफट से क्वेश्चंस लेते हैं। और आज जो है काफ़ी सारे आईपैड से रिलेटेड क्वेश्चंस भी आए हैं, तो मैं बहुत ही ज़्यादा खुश हूँ क्योंकि आईफोन के अलावा भी किसी दूसरे प्रोडक्ट में लोगों को इंटरेस्ट आ रहा है। मैकबुक के भी रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहे हैं। बाय the way हमारा नया मैकबुक प्रो है 2020 वाला, जिसका वीडियो जो है मैंने सुबह पोस्ट कर दिया था, तो वो आप जाके चेकआउट कर सकते हैं, उस पर आपको सारे डिटेल्स इसके मिल जाएंगे। और अगर आप देखेंगे तो मुझे भी बहुत खुशी होगी कि इससे रिलेटेड मैं आगे जाके जो वीडियोस बनाऊंगा, अगर आप देखते हो तो एक नई चीज़ें जो है हमको मैकबुक से रिलेटेड या मैक ओएस से रिलेटेड वो सभी को सीखने मिलेगी, जिसमें सबका फ़ायदा होगा। तो पहला क्वेश्चन पूछा है आकाश गुप्ता ने, ये बोलते हैं कि एयरपॉड्स 2 जो है अभी ले लेना चाहिए या airpods 3 के लिए वेट करना चाहिए, क्या कोई airpods 3 से रिलेटेड अपडेट आया है नहीं? airpods 3 से रिलेटेड जो भी अपडेट है और जो भी लीक्स है उसके ऊपर मैं डेडिकेटेड वीडियो बना के आपको बताता हूँ और वीडियोस चैनल पे मौजूद होते हैं। रही बात इसके ऊपर कोई अपडेट आया है या नहीं आया है, तो अभी जो है wwdc है, जहाँ पे जो नया iOS है iOS 14, उसको अनाउंस किया जाएगा एप्पल के ज़रिए से, और वहाँ पे जो है कुछ नए प्रोडक्ट्स की लॉन्च की भी बात हो रही है। ऐसे लीक्स और रूमर्स आ रहे हैं कि कुछ नए प्रोडक्ट भी लॉन्च हो सकते हैं। तो अगर आपको लेना है तो wwdc तक आप रुक सकते हैं, 22 जून को होने वाला है और उसके बाद आप अपना डिसीजन मेक कर सकते हैं। वैसे एयरपॉड्स 2 मैं भी यूज़ कर रहा हूँ और बहुत ही फैंटास्टिक प्रोडक्ट है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों पंकज अरोरा का, ये बोलते हैं मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि मैं एक एंड्रॉयड यूज़र हूँ, iOS पे शिफ्ट होना चाहता हूँ, आईफोन लेना चाहता हूँ, तो मुझे क्या प्रॉब्लम आएगी शिफ्ट होने के ऊपर? देखिए, कोई भी प्लेटफॉर्म से दूसरे प्लेटफॉर्म पे जब आप शिफ्ट होते हो तो थोड़ी प्रॉब्लम आपको आती है, क्योंकि आपको सीखना पड़ता है, एक लर्निंग कर्व होता है जिसके ज़रिए से सबको गुजरना पड़ता है। अगर कोई आईफोन यूज़र भी पहली बार एंड्रॉयड में जाता है, अगर पहली बार कोई एंड्रॉयड फ़ोन वो यूज़ करता है तो उसको भी वहाँ पे प्रॉब्लम आती है। लेकिन थोड़े दिन के बाद आप सीख जाएंगे, समझ जाएंगे, हमारे वीडियोस देखेंगे, आपको समझ में आ जाएगा किस तरीके से यूज़ करना है और बहुत अच्छे तरीके से आप यूज़ कर पाएंगे। लेकिन आपको समझना पड़ेगा कि कुछ चीज़ें जो एंड्रॉयड में होती है जो आईफोन में नहीं होती, आउट ऑफ द बॉक्स, वो है जैसे कॉल रिकॉर्डिंग हो गया, या फिर आपको जो पायरेटेड मूवीज़ वगैरह डाउनलोड करना है, क्योंकि पायरेसी से रिलेटेड और प्राइवेसी से रिलेटेड बहुत ज़्यादा रेस्ट्रिक्शन लगा के रखा है एप्पल ने, तो ये सारी चीज़ें हैं। अदरवाइज़ आपको एक बहुत ज़्यादा अच्छा फ्लूइड एक्सपीरियंस आएगा, बहुत ज़्यादा स्टेबल एक्सपीरियंस आएगा और सॉफ्टवेयर अपडेट्स और हार्डवेयर सॉफ्टवेयर टोटल जो कॉम्बिनेशन है वो आपको बहुत ज़बरदस्त लगेगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों मिस्टर आर्टिस्ट का, ये बोलते हैं कि 90K का बजट था, 50,000 का DSLR ले लिया, एक यूट्यूब चैनल भी है, तो आईपैड कौन सा लेना चाहिए वीडियो एडिटिंग के लिए? देखिए 40,000 का बजट है, 5,000 उसमें और जोड़ लो और आईपैड एयर 3 जो है वो आप ले सकते हो। एयर 4 भी आने के चांसेस है, उसके लिए रुक सकते हो, अदरवाइज एयर 3 के लिए जाइए। बहुत ही ज़बरदस्त आईपैड है, कमाल की आप उस पर एडिटिंग कर सकते हो, बहुत ज़्यादा पावरफुल उसका प्रोसेसर है। जो मैं मिनी 5 यूज़ कर रहा था अभी तक वीडियो एडिटिंग के लिए, उसमें भी वही प्रोसेसर है और बहुत ही ज़्यादा फास्ट है उसका रेंडर टाइम भी, तो आप फुल फ्लेज उस पर एडिटिंग कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों प्रकाश जाधव का, ये बोलते हैं कि आईपैड 2020 जो आया है नया वाला वो लेना चाहिए या मैकबुक प्रो 16 इंच वाला लेना चाहिए, कौन सा ठीक रहेगा? नॉर्मल वर्क के साथ वीडियो एडिटिंग भी करना चाहते हैं और स्टोरेज कौन सा बेटर रहेगा कंसिडरिंग टाइट बजट। देखिए स्टोरेज तो आप जानते हैं कि मैकबुक प्रो जो है 16 इंच वाला, उसमें आपको 512 जीबी का स्टोरेज मिलता है और यहाँ पे आपको 128 जीबी का जो है बेस स्टोरेज मिलता है। तो स्टोरेज का कोई इशू नहीं है कि दोनों में USB type C port आता है और उसमें आप एक्सटर्नल SSD लगा सकते हो, तो कोई इशू स्टोरेज का नहीं है।
रही बात आपको वीडियो एडिटिंग करना है और लाइट वर्क करना है तो दोनों पे आप कर सकते हो। मैकबुक प्रो 16 इंच वाला आपको लेने की जरूरत नहीं है वीडियो एडिटिंग या लाइट वर्क के लिए, आप मैकबुक प्रो 13 इंचेस वाला भी ले सकते हो, अपने पैसे बचा सकते हो। और यहाँ पे क्योंकि कीबोर्ड है डेडिकेटेड और क्योंकि फुल फ्लेज कंप्यूटर है तो यहाँ पे आप प्रोडक्टिविटी ज़्यादा कर सकते हो, लेकिन एंटरटेनमेंट के साथ प्रोडक्टिविटी आपको करना है तो आईपैड प्रो 2020 जो है वो भी एक बेटर ऑप्शन हो सकता है आपके लिए। अगला क्वेश्चन दोस्तों काफ़ी इंटरेस्टिंग है, बहुत लोगों ने इसके बारे में जानकारी हासिल नहीं की होगी या सोचा नहीं होगा। लबीब इनका नाम है, ये बोलते हैं कि एप्पल प्रोडक्ट्स जो होते हैं आईफोन, आईपैड और आईमैक वगैरह, इसके आगे जो आई लेटर होता है स्टार्टिंग में उसका क्या मीनिंग होता है। तो जब ऐसा बताया जाता है कि जब 1998 में जब स्टीव जॉब्स ने जब पहली बार आईमैक निकाला था उस टाइम पे उसमें जो आई का मतलब था वो इंटरनेट था, यानी कि जो आईमैक था वो एक कंप्यूटर जो बहुत ही आसानी से इंटरनेट से कनेक्ट हो जाता था। तो उस टाइम पे इंटरनेट एक बहुत बड़ी चीज़ हुआ करती थी, लेकिन जब वो एक बोल सकते हैं जैसे आप एक ब्रांड बन जाता है या फिर एक जो है मार्केटिंग का तरीका बन जाता है, वो प्रोडक्ट की एक जो है नेमिंग हो जाती है, वो चीज़ फिर कंटिन्यू होती है और उससे उसकी पहचान बन जाती है। तो वैसे ही आईमैक आया, फिर आईपैड और आईफोन, आपका जितने भी जो प्रोडक्ट्स है एप्पल के उसके आगे आई लगता चला गया। अगला क्वेश्चन है दोस्तों लक्ष्य बहल का, ये एक एस्पायरिंग यूट्यूबर है और ये बोल रहे हैं कि कुछ यूट्यूब पे इन्होंने वीडियोस अपलोड किए हैं जिसमें से एक आध वीडियो जो है पॉलिटिकल अवेयरनेस के ऊपर भी इन्होंने अपलोड किया है। तो वो बोल रहे हैं क्या मुझे कोई सेपरेट यूट्यूब चैनल बनाना चाहिए जो पॉलिटिक्स वाली चीज़ है उसके लिए, या फिर अपना जो मेन चैनल है उस पर रखना चाहिए, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा हेट आता है। पहले तो आप समझ लीजिए कि जब आपसे किसी का डिफरेंस ऑफ ओपिनियन होगा, यानी कि आपका ओपिनियन ए है और उसका ओपिनियन बी है, तो वहाँ पे हेट पैदा होने के बहुत ज़्यादा चांस होते हैं। अगर मैं भी कोई प्रोडक्ट के बारे में कोई चीज़ बोल दूँ और सामने वाला उससे एग्री नहीं करता तो बहुत चांस होता है कि वो मुझे भी हेट करे। तो हेट जो है हर चीज़ में आती है। ये जो है एक सोशल मीडिया वाला प्लेटफॉर्म है जहाँ पे आप अपनी राय एक्सप्रेस कर सकते हो, अपने थॉट्स एक्सप्रेस कर सकते हो। आप चाहे तो अपने मेन चैनल पे भी कर सकते हो, आप चाहे तो सेपरेट चैनल भी उसके लिए बना सकते हो। ये डिपेंड करता है कि आप कितना ज़्यादा टाइम देना चाहते हैं। क्या एक आध वीडियो आप उसके लिए बनाना चाहते हैं तो सेपरेट चैनल की जरूरत नहीं है, आप अपने थॉट्स रख सकते हैं। अगर आपकी ऑडियंस एक्सेप्ट करती है तो ठीक है, वरना थोड़ी बहुत गाली पड़ेगी और कुछ नहीं होगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों डॉक्टर एस्टेरिक का, ये बोलते हैं यूएसबी सी जो है वो ओवर रेटेड है इनके हिसाब से, और बोलते हैं जो टेक यूट्यूबर्स है उनके बीच में ये ज़्यादा फेमस है क्योंकि उनको बहुत सारे डोंगल्स और बहुत सारी चीज़ें कनेक्ट करना पड़ता है, उनको कभी ज़रूरत महसूस नहीं। इनफैक्ट यूएसबी सी उनके आईपैड के अंदर होने की वजह से उनको एक बर्डन फील होता है कि टाइप सी केबल एक उनको कैरी करना पड़ता है, जबकि उनके जो एप्पल के दूसरे आईफोन वगैरह है या एयरपॉड्स है उसके लिए उनके पास लाइटनिंग केबल होता है। तो मैं आपको ये चीज़ बताना चाहता हूँ कि बिल्कुल आप अपने जो ओपिनियन आपका वो सही है आपकी जगह पर कि आपको एक एक्स्ट्रा केबल कैरी करना पड़ता है, लेकिन जब यूएसबी सी सभी प्रोडक्ट्स में आ जाएगा, जैसे मैकबुक में यूएसबी सी आ चुका है और आईपैड में आ चुका है, आपके आईफोन में नहीं आया है, तो यहाँ पे दो प्रोडक्ट्स के अंदर आ चुका है और एक प्रोडक्ट में नहीं आया है, तो जब इसमें भी आ जाएगा तो फिर आपको एक ही केबल कैरी करना पड़ेगा और तीनों प्रोडक्ट्स या एयरपॉड्स में भी अगर आ जाएगा तो सारे प्रोडक्ट्स जो है आप एक ही केबल से चार्ज कर पाएंगे। और टेक इंडस्ट्री की या टेक कम्युनिटी की जो बात आप बता रहे हो कि टेक यूट्यूबर्स जो है उनके अंदर ज़्यादा फेमस है या ज़्यादा डिमांड है यूएसबी सी आने की, तो उसका रीज़न ये है कि हम लोग जो है ये सारे प्रोडक्ट्स का जो फुल पोटेंशियल है उसको एक्सप्लॉइट करते हैं, उसको जैसे यूज़ करना चाहिए, जितने पोटेंशियल तक उसको ले जाना चाहिए, जितना एक्सट्रीम तक उसको ले जाना चाहिए, हम लोग उसको पूरा इस्तेमाल करते हैं, उसका एक एक पैसा जो है वसूल करते हैं। और जब USB-C सारे प्रोडक्ट्स में आ जाएगा तो उसका जो इकोसिस्टम है USB-C वाला, जब वो कॉमन पब्लिक भी यूज़ करेगी तो वो भी अपने प्रोडक्ट जो है, जैसे आईफोन है या नॉर्मल आईपैड जिसमें लाइटनिंग आता है, उनको ज़्यादा अच्छे तरीके से यूज़ कर पाएंगे, उसमें SSD कनेक्ट कर पाएंगे, उसमें पेन ड्राइव कनेक्ट कर पाएंगे बहुत ईजी तरीके से बिना एक्स्ट्रा पैसा खर्च किए। लेकिन आपकी ओपिनियन भी आपकी जगह सही है। अगला क्वेश्चन काफ़ी अच्छा है दोस्तों, आर्यन बहल है इनका नाम, बोलते हैं आईपैड स्टूडेंट्स यूज़ कैसे कर सकते हैं, हम तो नोटबुक में नोट्स लेते हैं तो आईपैड का लेकर क्या फ़ायदा हो सकता है। तो आईपैड में कैसे आप कर सकते हैं कि उसमें मल्टीमीडिया वाले नोट्स बना सकते हैं और उसमें ज़्यादा इंटरैक्टिव नोट्स आप बना सकते हो। उसमें जैसे आपको कोई चीज़ अपने आप को एक्सप्लेन करनी है तो उसका फ़ोटो लेकर आप नोट में जो है लगा सकते हैं। जो आपके नोट्स होंगे आईपैड के, जो आप हाथ से जो हैंड रिटन नोट्स बनाएंगे, जैसे आप नोटबुक बनाते हैं तो नोटबुक में आप जो है उसके फ़ोटोज़ नहीं लगा सकते। आप क्या उसके फ़ोटो प्रिंट करके आप कटआउट करके गम से चिपकाएंगे नोटबुक में, ये चीज़ पॉसिबल नहीं है। लेकिन आईपैड में जब नोट टेकिंग करते हो तो ये सारी चीज़ें आप कर सकते हो। वहाँ पे कुछ ग्राफ्स हो सकते हैं, कुछ चार्ट्स हो सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें हो सकती है जो आपको एक्सप्लेन करे डिटेल में कि वो चीज़ क्या है एग्जैक्टली, जिसको आपको जब रीड करेंगे वो नोट्स तो ज़्यादा अच्छे से उसको समझ पाएंगे। तो मैं सिर्फ एग्जाम्पल बोल रहा हूँ, अगर आप आईपैड के नोट टेकिंग के वीडियोस देखेंगे और जो कि फॉरेन यूट्यूबर्स ने बनाए, इंडियन यूट्यूबर्स ने नहीं बनाए, तो आपको समझ में आएगा कि उसका जो पोटेंशियल है वो कितना ज़्यादा है। आप पहले वो देखिए, समझिए, अगर आपको लगता है कुछ फ़ायदे की चीज़ है तभी उसके लिए जाना। अगला क्वेश्चन है दोस्तों सचिन यादव का, ये बोलते हैं कि iPad mini 5, iPad 6 generation, iPad 7 generation, इनमें से मैं कंफ्यूज हूँ कि कौन सा लेना चाहिए, थोड़ा डिटेल में बता देना कि आईपैड एयर 4 का वेट करना चाहिए, मुझे पबजी खेलना है, यूट्यूब वीडियो एडिट करना है, प्लीज़ पिक माई क्वेश्चन. देखो पबजी खेलना है, यूट्यूब वीडियो एडिट करना है, उसके लिए आपको चाहिए अच्छा खासा प्रोसेसिंग पावर। उसके लिए दो ही आईपैड है जो बजट में आते हैं, आईपैड मिनी 5, दूसरा है आईपैड एयर 3। रही बात सिक्स और सेवन जनरेशन की, वो इतने पावरफुल आईपैड नहीं है जो आपको ग्राफिक इंटेंसिव टास्क करना है उसके लिए इतने ज़्यादा सूटेबल नहीं है। एयर 4 के लिए अगर आपको रुकना है तो आप रुक सकते हैं, हो सकता है वो कुछ टाइम में लॉन्च हो जाए। अगला क्वेश्चन है म्यूजिक मेनिया का, बोलते हैं आईफोन 12 प्रो के अंदर जो lidar scanner आएगा क्या उसका इस्तेमाल पोर्ट्रेट मोड को एनहांस करने के लिए होगा? देखिए होना चाहिए, हो भी सकता है क्योंकि उसमें टाइम ऑफ फ्लाइट सेंसर है, डिस्टेंस मेजर करने के लिए उस सेंसर का इस्तेमाल होता है और मेनली जो आईपैड प्रो है उसके अंदर उसका इस्तेमाल हो रहा है ऑगमेंटेड रियलिटी के लिए। लेकिन क्योंकि आईफोन के जो कैमराज है वो पोर्ट्रेट मोड फोटोग्राफी भी कर सकते हैं और काफ़ी अच्छी कर सकते हैं, तो उसको एनहांस करने के लिए डेफिनेटली मुझे ऐसा लगता है कि एप्पल उसका इस्तेमाल ज़रूर करेगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों पी आर क्रिएटर का, बोलते हैं थर्टी फाइव थाउजेंड का बजट है, लैपटॉप लूँ या आईपैड लूँ, मुझे वीडियो एडिटिंग करना है। मेरे हिसाब से आपको आईपैड ही लेना चाहिए क्योंकि थर्टी फाइव थाउजेंड या फिफ्टी थाउजेंड तक का भी अगर आप लैपटॉप लेते हो विंडोज़ वाला, उसमें करते हो वीडियो एडिट, तो उसका जो रेंडर टाइम है, जो वीडियो को आप एक्सपोर्ट करते हो, वो इतना ज़्यादा पेनफुल होगा, इतना ज़्यादा लंबा टाइम होगा कि आपका पूरा मूड ख़राब हो जाएगा। मैंने शाओमी का जो मी नोट आया है अभी नया वाला मी नोटबुक, उसका देखा मैंने वीडियो एडिटिंग का टेस्ट एक ने बनाया था, 10 मिनट के टेन एटी पी वीडियो के लिए उसको 20 मिनट्स लगते, जबकि हमारा जो आईपैड मिनी 5 है वो हार्डली 3 मिनट्स के अंदर या 2 मिनट्स के अंदर वो पूरा वीडियो कर देता है रेंडर। तो मेरे ख्याल से आपको आईपैड के लिए ही जाना चाहिए अगर आपका बजट रेस्ट्रिक्टेड है तो।
अगला क्वेश्चन है गुफरान शेख का, बोलते हैं कुछ शॉपकीपर्स बोलते हैं कि ग्लोबल वारंटी वाले आईफोन्स है, इसका बिल नहीं देते हैं और बोलते हैं कि वारंटी इसकी मिल जाएगी और यूएस के प्राइस में वो प्रोडक्ट को सेल करते हैं, तो क्या ये ब्लैक मार्केट वाले प्रोडक्ट होते हैं, क्या इनको लेना चाहिए, इससे क्या फ़ायदा है, क्या नुकसान है, इसको बताओ। देखिए जो ग्लोबल वारंटी वाले फ़ोन्स होते हैं वो ऐसा होता है उसका सिस्टम कि सपोज कोई बंदा आ रहा है दुबई से, यूएस से, यूके से, कहीं से भी, जहाँ पे भी आईफोन्स है सस्ते, तो वो आ जाता है इंडिया, वो लेके आता है एक नया आईफोन और उसको थोड़े एक्स्ट्रा पैसे में इन टाइप के जो शॉपकीपर्स है इनको बेच देता है और वो शॉपकीपर्स इनको आपको कर देते हैं रीसेल। इसको लेने में कोई ख़तरा नहीं है, इसको लेने में कोई नुकसान नहीं है और इसमें आपको पूरी की पूरी वारंटी भी मिल जाती है एप्पल की। बस ये है कि आपको इंडियन बिल नहीं मिलेगा और इस पे जो जीएसटी होता है, जो इंडियन टैक्सेस होते हैं, वो आप पे नहीं करते हो, इसलिए इसका जो प्राइस है वो कम है। अगर आप उस हिसाब से सोचो कि आप नुकसान कर रहे हो गवर्नमेंट का यहाँ पे लेकर जीएसटी नहीं भर के, तो डेफिनेटली वो उस सेंस में लेना गलत है। लेकिन अगर आप दूसरे टाइप में पूछ रहे हो कि इसके अंदर लेने में आपको पर्सनली क्या नुकसान होगा, तो आपको पर्सनली कोई नुकसान नहीं होगा। अगला क्वेश्चन है गॉड ऑफ डिस्ट्रक्शन का। ये बोलते हैं मैं ट्वेल्थ क्लास का स्टूडेंट हूँ, मुझे एक आईफोन भी लेना है, लेकिन मेरी प्रायोरिटी जो है वो गेमिंग है, सोशल मीडिया है, वेब ब्राउजिंग है और स्टडी भी मैं करना चाहता हूँ, तो मुझे जो है एक ही बार लेना है, तो मुझे आईफोन भी लेना है, आईपैड भी लेना है, आईफोन एसई पुराना वाला और आईपैड मिनी फाइव जो है वो लेना चाह रहा हूँ, इकोसिस्टम बनाना चाह रहा हूँ स्टूडेंट्स के लिए और बिगिनर आईफोन के लिए, तो इसके बारे में मुझे बताइए। मुझे ऐसा लगता है अगर आप एक आईफोन एसई सेकेंड हैंड ले रहे हो तो एक आईपैड मिनी फाइव भी आप सेकेंड हैंड ले सकते हो। आईपैड मिनी फाइव थर्टी फाइव थाउजेंड का आता है और अगर आप उसको यूज में लेते हो तो पच्चीस हज़ार तक आपको आराम से मिल जाएगा। और आईपैड आप लेते हो और अगर नोट टेकिंग वगैरह करना चाहते हो तो एक एप्पल पेंसिल की भी आपको ज़रूरत पड़ेगी, तो जो आपको पच्चीस में बेच रहा है अगर वो पाँच में आपको एप्पल पेंसिल भी दे देता है तो आपका इकोसिस्टम जो है पूरा हो जाएगा, बहुत अच्छे से उस पर काम कर पाएंगे, क्योंकि आईफोन पर आप ब्राउजिंग करेंगे उसको आप कंटिन्यू कर पाएंगे, आईपैड पे आईपैड पे आप नोट टेकिंग करेंगे और बाहर चले गए तो आईफोन पे ऑटोमेटिकली आपके वो नोट जो है वो मौजूद रहेंगे, आप उसको वहीं पर भी पढ़ सकते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों द इंडियन पब्लिशर का, और ये क्वेश्चन जो है ये भी काफ़ी अच्छा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है कि फर्स्ट टाइम बायर को या first time user of a laptop को विंडोज़ लेना चाहिए या मैकबुक लेना चाहिए। अगर आपको दोनों ही प्लेटफॉर्म से आप फेमिलियर नहीं हो तो आप किसी भी प्लेटफॉर्म पे जाएंगे तो आप बहुत ईजिली उस पर हो जाएंगे एडजस्ट। होता क्या है, इंडिया में हमको बचपन से जो है एजुकेशन सिस्टम के अंदर विंडोज़ लैपटॉप या विंडोज़ पीसी के ऊपर सिखाया जाता है, इसलिए हम लोग ज़्यादा फेमिलियर है, ज़्यादा ईज़ ऑफ यूज़ हमको लगता है विंडोज़ यूज़ करने में। लेकिन दोनों ही प्लेटफॉर्म जो है मैक ओएस और Windows OS equally easy to use है, इसमें कोई भी ऐसा नहीं है कि ये ज़्यादा डिफिकल्ट है या ये ज़्यादा ईजी है। जिस किसी के ऊपर आपको जाना है आप जा सकते हैं, वो उसको यूज़ करेंगे, थोड़े दिन में आप सीख जाएंगे। अगला क्वेश्चन है दोस्तों आदित्य उपलकर का। ये बोलते हैं मैं एंड्रॉयड फ़ोन यूज़ करता हूँ लेकिन मुझे रिस्पेक्ट है आईफोन की और एप्पल इकोसिस्टम की, मैं फ्रस्ट्रेट होता हूं कि टेक्नोलॉजी के नाम पे कुछ पेड यूट्यूबर्स जो है वो इस टाइप की न्यूज़ देते रहते हैं कि ये फ़ोन जो है चाइना में लॉन्च हो गया और थोड़े दिन के बाद इंडिया में लॉन्च हो जाएगा। हर टेक न्यूज़ के अंदर उनको यही चीज़ें देखने मिलती है। और आपकी तरह या दूसरे जो यूट्यूबर्स है जो लोग टोटल टेक्नोलॉजी को अप्रिशिएट करते हैं, जिसमें वो डीएसएलआर की भी बात करते हैं, लैपटॉप की भी बात करते हैं, ऐसा ये सब लोग जो है वो नहीं करते हैं। ये सिर्फ स्मार्टफोन लॉन्चेस को कवर करते हैं, जैसे कि समोसा बिक रहा है स्ट्रीट के ऊपर। तो इनको ऐसा लगता है कि इन लोगों को अपना जो चैनल है उसका नाम टेक से रिलेटेड या टेक्नोलॉजी रिलेटेड जो नाम होगा उसको बदल कर मिस्टर फोन या मिस्टर मोबाइल ऐसा टाइप का नाम रख लेना चाहिए। आपका इसके बारे में क्या ओपिनियन है? देखिए, हर एक की एक ऑडियंस होती है, ठीक है। आपका जो थॉट है वो आपका थॉट हो सकता है, बहुत हद तक मैं भी उससे रिलेट कर पा रहा हूँ कि आप क्या सोचते हैं इस सब के बारे में, लेकिन हर एक के पास होती है अपनी ऑडियंस और उन ऑडियंस को जो चीज़ पसंद आती है, जो चीज़ ज़्यादा व्यूज़ लेके आती है, लोग जनरली उसी पे वीडियोस बनाना चाहते हैं और अपने जॉनर से हटकर दूसरी चीज़ का वीडियो बनाने से वो लोग थोड़े कतराते हैं, थोड़े डरते हैं, क्योंकि यहाँ पे हम लोगों को भी, यूट्यूबर्स को भी जो है नंबर्स के गेम में गिना जाता है कि इसके कितने सब्सक्राइबर्स हैं, इसके कितने व्यूज़ आते हैं, कॉन्स्टेंटली एवरेज कितने व्यूज़ आते हैं, और उसी पे पूरी sponsorship का जो गेम है वो डिपेंड करता है। तो कहीं ना कहीं इन लोगों को जो है अपनी दुकान चलाने के लिए, अपना पेट पालने के लिए ये सारी चीज़ें करनी पड़ती है और उनकी ऑडियंस जो है, जो उनकी मेन ऑडियंस है, जो उनकी एक्टिव ऑडियंस है, वो ये चीज़ को पसंद करती है, इसलिए वो लोग ये सब चीज़ें करते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कोडी वीआर का। ये बोलते हैं सर आप कोरोना के लिए हमेशा बोलते रहते हो, लेकिन आपने इंडियन आर्मी के लिए कुछ नहीं बोला। एकता कपूर सॉफ्ट पॉर्न जो है उसमें दिखा रही है कि इंडियन आर्मी और उनकी फैमिली को बुरा भला बोल रही है, इतनी पब्लिक लेडीज भी बोल रही है आर्मी के लिए, लेकिन आप कुछ नहीं बोल रहे हो, ऐसा क्यों है? सबसे पहली बात कोरोना के लिए जो मैं बोल रहा था कि कोरोना में लोगों का ख्याल रखो, अपने नेबर्स का ख्याल रखो, ये तो हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब भी बोल रहे हैं कि आप गरीबों का ख्याल रखो, नेबर्स का ख्याल रखो, तो उसमें बोलने में कोई बुराई नहीं है, वो एक अच्छी बात है और आप लोगों को जो है उसके लिए एनकरेज करना मेरा काम है, ना सिर्फ टेक्नोलॉजी की बात करना। रही बात आप जो एकता कपूर की बात कर रहे हो या इंडियन आर्मी से रिलेटेड कुछ सॉफ्ट पॉर्न अगर उसने दिखाया उसकी बात कर रहे हो, तो मुझे ये सारी चीज़ें पता थी नहीं। इनफैक्ट आपका कमेंट पढ़ के जब मैंने कमेंट चूज़ किया आपका इस क्यू एन ए में लेके आने के लिए, तब जाके मैंने सर्च किया तो मुझे वो एग्जैक्ट चीज़ तो नहीं मिली, लेकिन मुझे एक बंदे का वीडियो मिला जो उसका काफ़ी हद तक अपोज कर रहा है, जिनका मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा ऑब्वियसली। तो मैं आपको ये चीज़ बताना चाहता हूँ कि ये सारी चीज़ें जो है ये है ही बहुत ही बेकार और हमारा वक्त ख़राब करने वाली और बहुत ही ज़्यादा कंडेम करने वाली चीज़ है। ना सिर्फ अगर इन्होंने आर्मी का नाम यूज़ किया जो कि कंडेमेबल ही है, अगर किसी और का भी नाम यूज़ करते, अगर किसी का पर्सनली भी ये लोग चीज़ें दिखा रहे हैं, तो ये पूरी हमारी सोसाइटी को, हमारे जो फैमिलीज़ है उसको करप्ट कर रहा है। मेरे घर के अंदर टीवी है, इंटरनेट कनेक्शन है, हर किसी मेंबर के पास आईफोन है, फ़ोन है एंड्रॉयड वाले, आईपैड है, लैपटॉप है, लेकिन कोई भी एकता कपूर के सीरियल नहीं देखता, ना कोई भी जो है ये डेली सोप जो आते हैं सीरियल हमारे घर में ये बिल्कुल भी नहीं चलता, कोई नहीं देखता, हर कोई अपने काम में बिजी है, चाहे वो मेरी मदर भी क्यों ना हो। तो ये सारी चीज़ें हमको पता ही नहीं होती। और मैं भी आपको एक बात सजेस्ट करना चाहता हूँ कि इन सारी घटिया चीज़ें, ये जो सीरियल वगैरह बनाते हैं, इस पर अपना वक्त बर्बाद मत कीजिए, क्योंकि इन लोगों को चाहिए ही कंट्रोवर्सी। इस टाइप का आर्मी के ऊपर कीचड़ उछाल कर या किसी रिलीजन के ऊपर कीचड़ उछाल कर या किसी पॉलिटिकल लीडर के ऊपर कीचड़ उछाल कर ये पब्लिक को करना चाहते हैं इंस्टिगेट, इनको गुस्सा दिलाना चाहते हैं ताकि इनकी पब्लिसिटी हो। तो जितना हम उनके बारे में बात करेंगे उतनी ज़्यादा उनको पब्लिसिटी मिलेगी। हमारे क्यू एन ए का आखिरी क्वेश्चन है दोस्तों सात की तरफ से। ये एक इंजीनियरिंग स्टूडेंट है, हमारे पुराने सब्सक्राइबर भी है, लेकिन थोड़ा गुस्से में है। आइए इनका गुस्सा थोड़ा दूर करते हैं। बोलते हैं मैं सारे असाइनमेंट जो है वो पेपर पे करता हूँ, कॉलेज के आप बोलते हो जो आईपैड है उसकी आदत डालना चाहिए, हमारा एजुकेशन सिस्टम वैसा नहीं है। मैं इंजीनियरिंग का स्टूडेंट हूँ मुंबई यूनिवर्सिटी में, साथ मैं भी इंजीनियरिंग का स्टूडेंट था मुंबई यूनिवर्सिटी का ही, मुंबई यूनिवर्सिटी से ही मैं भी पढ़ा हूँ, तो मुझे पता है कि चीज़ें कैसे काम करती है। बोलते हैं आईपैड एयर मेरे पास भी है और इसको मैं सिर्फ एग्जाम के टाइम पे पढ़ाई के लिए यूज़ करता हूँ। पीडीएफ इसके अंदर मुझे ईजिली मिल जाते हैं और वहाँ से मैं उसको रीड करता हूँ बड़े स्क्रीन पे नोटबुक के मुकाबले। और ऑटो कैड, सॉलिड वर्क जो इंजीनियरिंग के सॉफ्टवेयर होते हैं वो चलते हैं विंडोज़ लैपटॉप के ऊपर, जो कि सत्तर हज़ार के आसपास गेमिंग लैपटॉप आ जाते हैं। तो ज़रा सोच के बोला करो, अगली बार जो है बोलने के पहले सोचा करो, मेरा कमेंट पिन कर दो। ना मैं आपका कमेंट पिन करूँगा और ना मैं अगली बार जो है आपके मुताबिक सोच के बोलूँगा, क्योंकि ये आपकी सोच है। और अगर आप किसी और यूट्यूब चैनल पे इस टाइप का कमेंट जो है वो करते हैं तो कोई यूट्यूबर आपका कमेंट पिक नहीं करेगा, क्योंकि इतना जो आप लैंग्वेज का इस्तेमाल करें हो ये किसी को भी सही लगने वाली नहीं है, मुझे भी नहीं लग रही। लेकिन आप क्योंकि हमारे पुराने सब्सक्राइबर है और आपको हुई है कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग, तो मैं उसको करना चाहता हूँ क्लियर। सबसे पहली बात, इंजीनियरिंग सिर्फ एक फील्ड नहीं है जहाँ पे स्टूडेंट्स पढ़ाई करते हैं, स्कूल में भी बच्चों को पढ़ाई की ज़रूरत पड़ती है, इंजीनियरिंग में भी पड़ती है, और हर फील्ड के अंदर लोग जो है नोट टेकिंग करते ही करते हैं। रही बात आईपैड की, तो आईपैड जो है दोस्त मेरे वो एक है टूल जहां पे आप लेते हो नोट्स और उन नोट्स को आप रेफर करते हो, आप पढ़ते हो एग्जाम के टाइम पे निकाल कर, ताकि आपको ईज ऑफ यूज मिले। जो पहला एक क्वेश्चन था मैंने कल लिया था कि आईपैड में नोट टेकिंग कैसे करते हैं, तो थोड़ा आप जो है रिसर्च कीजिए। आईपैड खरीदने पे आप जो है आईपैड यूज़ करने के एक्सपर्ट नहीं बन जाएंगे, उसको यूज़ करने का तरीका सीखिए, तब जाके आप इंजीनियरिंग के काम में अपने आईपैड को यूज़ अच्छे तरीके से कर पाएंगे और आपके लिए वो एक्चुअल प्रोडक्टिविटी का टूल बन जाएगा। रही बात ऑटो कैड और सॉलिड वर्क्स की बात, तो मैंने कभी भी नहीं कहा कि आईपैड जो है आपने ले लिया तो आपकी ज़िंदगी सफल हो गई, आप दुनिया के बेस्ट इंजीनियर बन गए और आप जब इंजीनियरिंग से बाहर निकलेंगे तो आपको करोड़ों रुपए की पैकेज लेके फैक्ट्री वाले या कंपनी वाले खड़े होंगे। ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला मेरे दोस्त। जो चीज़ का जो काम होता है उसके लिए वो चीज़ सही होती है। आईपैड के अंदर आप एक एप्पल पेंसिल का इस्तेमाल कर सकते हो, आप नोट टेकिंग अच्छे से कर सकते हो, थोड़ा उसको सीखो, थोड़ा यूट्यूब पे वीडियोस देखो जब फ्री वक्त मिलेगा। अभी आप लॉकडाउन में हो, गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र ने जो हुक्म दिया है आपको पास करने का इंजीनियरिंग में, उसका फ़ायदा उठाइए। ये जो आपके प्रोडक्ट्स है उसको इस्तेमाल करना सीखिए, अपनी प्रोडक्टिविटी बढ़ाइए तो आपको समझ में आ जाएगा। रही बात लैपटॉप की, तो लैपटॉप अपने अलग काम की चीज़ होती है, आईपैड अलग काम की चीज़ होती है और आपका फ़ोन जो है अलग काम की चीज़ होती है। तो दोस्तों ये था आज का हमारा Sunday Qna. उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। किसी का क्वेश्चन अगर छूट गया, मिस हो गया तो I am really sorry for that, सबके क्वेश्चन नहीं ले पाता हूँ, बहुत ज़्यादा बिजी भी था मैकबुक की वीडियो बनाने के लिए। तो उस वीडियो को जरूर चेकआउट करना दोस्तों। इस वीडियो के पहले वाले वीडियो हमारी मैकबुक की है वीडियो के स्टार्टिंग में आपको Dr.Fone के बारे में बताया था, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, उसको चेकआउट जरूर कीजिए। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो इसको लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.